इंसाफ किया के जुकना पड़ेगा जेके जुटी राशन डिलर जुनियर जिन्दा वार इंसाफ किया के जुकना पड़ेगा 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 जुकन दिल्ली ताल कुटोरा स्टेडियम जंतर मंतर स्टाइज जुलाई पे रखी थी पहले जंतर मंतर पे रखी थी उसके बार ताल कुटोरीय स्टेडियम में रखी थी उसमें मंतरी जी भी गोहिल भी उसमें में की मीटिंग का एक हिस्था बने थे तो जो हमारी डुमांडे थी क आलावर इंडिया की जो स्ट्राइक चल रही है वो पूरा भारत में बांद है एक से लेके 16 तक और जो जिनकी जिनकी हुआई में हम स्ट्राइक के बैनर के नीचे है उनका नाम है विशंबर बासु जी वो आल इंडिया फडरेशन के जनरल सेक्टरी है और प्रलाज भाई की जाए और उसके साथ जो जमू की बात करें तो जमू में 1928 का जो पैसा था जो चो लागू ने किया गिया और बेस्टी कि हमें दिक्ट आ रही है काफी और इसके साथ ही जो हमारी डिमांडे है हालावरी इंडिया की की डिलर जो है उसको तो मैं की हर काम कर रहा है डिलर जितना काम एक गोर्मेंट इंपलाइज कर रहा है उतना ही काम डिलर कर रहा है तो डिलर को जो है मैं की इतनी कम कमिशन में जो डिलर काम कर रहा है तो कहीं तो कहीं उसके घर का गुजारा चलना बड़ा ही मुश्किल हो रहा है तो इसके लिए जो आलबर इंडिया में रखी गई है वो स्केस्ट किये जहें जब बारा सुत्री मांगे जो गूर्मनेट के आगे रखी गई है उसको लागू किया जाए अग पर आलवर इंडिया के पांस लाख सती हिजार डीलर बहां पहुंच के एक अपनी में की है हमारी आल इंडिया लेवल के समर्थन में सट्राइक चल दिया साथ उसके समर्थन में साथ उन्होंने आला अध्यारियों ने जो हमें मैसेज आया कि एक से लेकर सोला तक जो आपकी पीडियाश की शौपे यह बंद रहेंगी क्योंकि उसके लिए उन्होंने पचास दजार ब्या महावार प्लस साथ सो चोट रूपे कोंटर पर कमिशन के हिसाब से उनसे डिमा नहीं गहीं हैं कुछ की अभी बाची चल रही है तो हमें मुहित है कि गोवर्मेंट आफ इंडिया से हमारी यह बातें काफिया तक्लीर हो जाएंगी और जो अला अध्यकारी हमारे आल इंडिया फैडरेशन से जो कंसर्णिंग बंदे हैं जैसे प्रलाज बाई मोदी जी व हम आगे काम करेंगे सर और सबसे बड़ी बात यहां कि सर उन्हों ने हमें कहा कि एक से लेके 16 तक आप अपनी शपे बंद रखेंगे और मिशीने बगएदा आफ रखेंगे तो हमने उन्हीं के समर्थन में यह सहजोग दिया है और जैसे ही उनका डिसीजन आगे आएगा उ शुरू हो जागी जाहिन जाबादन